Hello everyone, good morning, good afternoon and good evening. कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों मेरा नाम है मनेंद्र सिंह गोला और आप जुड़े हुए मेरे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से। फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे हैं तो चैनल को Subscribe ज़रूर कर लीजिए। कल मैंने इसी टाइम एक वीडियो को अपलोड किया था जिसमें सिंथेटिक आइडेंटिटी के बारे में मैंने आपको जानकारी दी थी कि ये क्या होती है और इसको किस तरीके से जो है बनाया जाता है, और इसको रोकने के बारे में मैंने आपको बताया था कि मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको ज़रूर बताऊंगा कि हम इस सिंथेटिक आइडेंटिटी को किस तरीके से, हम इस फ्रॉड को किस तरीके से हम रोक सकते हैं, क्या-क्या उपाय हमें करने चाहिए। और हाँ, इस वीडियो के अंदर मैं एक और बात बताने वाला हूँ कि हमारा जो O-Verify है वो किस तरीके से इस सिंथेटिक आइडेंटिटी को, इस आइडेंटिटी के फ्रॉड को रोकने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करने वाला है और इसलिए ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल बनाया जा रहा है, जिससे कि आने वाले टाइम के अंदर हम और भी टॉप लेवल पर पहुंच जाएंगे और आने वाले टाइम के अंदर हमारा जो O-Verify है इस पूरी इस आइडेंटिफिकेशन की दुनिया के अंदर एक टॉप का टूल बनने जा रहा है। तो इस O-Verify के बारे में भी जानने के लिए आप इस वीडियो में जो है शुरू से लेकर लास्ट तक आप ज़रूर बने रहिए। सबसे पहले तो मैं उन सभी का, हमारे व्यूवर्स का मैं धन्यवाद देना चाहता हूं जिन्होंने हमें कमेंट करके बताया कि हाँ, हम जानना चाहते हैं कि वो कौन से तरीके हैं जिससे हम अपने Synthetic Identity Fraud को रोक सकते हैं। वो तरीके उनको जानने हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको उनको इससे कोई मतलब ही नहीं है कि उनको जानना है कि नहीं जानना है, उनका बैंक अकाउंट कल खाली क्यों ना हो जाए, उनको कोई मतलब नहीं है। लेकिन बहुत सारे हमारे ऐसे फाउंडिंग मेंबर हैं जो हर तरीके से अपने आप को स्ट्रॉन्ग रखने की कोशिश कर रहे हैं। तो मैं सबसे पहले जो है उन लोगों का धन्यवाद देना चाहता हूँ जिन लोगों ने हमें कमेंट किए हैं और बहुत ही प्यारे प्यारे कमेंट किए हैं, क्योंकि मैं समझ सकता हूँ कि उनकी जो सोच है वह सोच पूरी तरीके से अपने इस बिज़नेस को लेकर के, अपने इस प्रोटेक्शन को लेकर के, अपनी फ्यूचर को लेकर के पूरी तरीके से कॉन्फिडेंट हैं वो, और वह हर एक तरीके से अपने आप को मजबूत बनाना चाहते हैं। तो आज हम बात करते हैं ऐसे पांच तरीके जो कि इस Synthetic Identity Fraud को रोकने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करते हैं, और बाद में बात करेंगे O-Verify की। तो सबसे पहला जो तरीका है वो है motivate customer to create unique password. यानी कि कोई भी संस्था हो या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो, कोई भी कंपनी हो, हर कंपनी हर ऑर्गेनाइजेशन अपने कस्टमर को एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड, एक यूनिक पासवर्ड बनाने की सलाह देती है। यदि आप Synthetic Identity Fraud से बचना चाहते हैं तो सबसे पहले और आसान तरीका तो यही है कि अपना किसी भी अकाउंट का पासवर्ड बहुत ही कॉम्प्लेक्स पासवर्ड होना चाहिए, बहुत ही जटिल पासवर्ड होना चाहिए, जिससे कि जितने भी आपके ऑनलाइन काम होते हैं और आपका कोई भी अकाउंट बना हुआ है तो इस बात का आप हमेशा ध्यान रखें कि आपका जो पासवर्ड है वो ऐसा होना चाहिए कि कोई भी उसको आसानी से अनुमान ना लगा सके, और सभी ऑर्गेनाइजेशन अपने सभी क्लाइंट को इसी प्रकार का पासवर्ड बनाने की सलाह भी देती हैं। यह बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और इसके साथ साथ यह भी ज़रूरी है कि आप अपना पासवर्ड एक रेगुलर बेस पर चेक करते रहें। एक बात और याद रखनी है, अगर आपके ऑनलाइन एक से ज़्यादा अकाउंट हैं तो सभी अकाउंट पर एक जैसा पासवर्ड बिल्कुल भी नहीं रखना है, अलग-अलग रखना है।
दूसरा तरीका, इम्प्रूव ऑनबोर्डिंग प्रोसेस। हमारे आसपास ऐसी बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिन्होंने ऑफलाइन से ऑनलाइन प्रोसेस को बहुत ही ज़्यादा आसान बना दिया है। इसलिए हमें यह समझना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि सिंथेटिक फ्रॉड एक्टिविटी से संबंधित कौन-कौन से इश्यू होते हैं और इसको कैसे रोका जा सकता है। इसके साथ ही साथ अपने क्लाइंट की समय-समय पर रिव्यू एंड ऑप्टिमाइजेशन की ऑनबोर्डिंग प्रोसेस करना ज़रूरी है, स्पेशली तब जब आपकी कंपनी एक फाइनेंस कंपनी हो, और फाइनेंस का मतलब आप समझते ही हैं जहां पे पैसों का लेन देन किया जाता हो। आइडेंटिटी प्रूफ डॉक्यूमेंट और केवाईसी की पर्याप्त जांच हमेशा होती रहनी चाहिए। नंबर तीन, इंटीग्रेटेड यूज़र ऑथेंटिकेशन। जी हाँ, integrated user authentication. User authentication का मतलब होता है यहाँ पर कंपनी को और सारी ऑर्गेनाइजेशन को मैनुअल और टेक्निकल डेटा एनालिसिस शामिल करना चाहिए। जी हाँ, जिससे कि वह डेटा को पहचान सकें और उनके ऊपर एक लेयर लगानी चाहिए जिससे कि धोखाधड़ी होने पर उसको आसानी से तोड़ा ना जा सके। बहुत सारी हमें, जैसे कि हमारा, मैं एक आपको एग्जांपल देता हूँ, हमारा जो एटीएम कार्ड होता है उस पर दो चार पांच लेयर होती हैं जिसको आसानी से नहीं तोड़ा जा सकता। अगर आप सारी लेयर तोड़वा देंगे तो फिर आपका तो वैसे ही अकाउंट खाली हो जाएगा। तो यहाँ पर कहने का मतलब यही है कि यहाँ पर इंटीग्रेटेड यूज़र ऑथेंटिकेशन का मतलब यह है कि किसी भी यूज़र का ऑथेंटिकेशन तब तक नहीं होना चाहिए जब तक कि वो सारी की सारी लेयर टूट ना जाए। तो एक ऐसी लेयर होनी चाहिए हमारे पास, एक नहीं बल्कि एक से ज़्यादा ऐसी लेयर होनी चाहिए जो कि आसानी से कोई भी उसको तोड़ ना सके। किसी भी धोखाधड़ी को डिटेक्ट करने के लिए मोर इंटीग्रेटेड टेक्नोलॉजी ज़रूरी है, जिससे कि किसी भी फ्रॉड को नुकसान होने से पहले पहचाना जा सके। कई टूल इस्तेमाल करने से डैशबोर्ड और रिपोर्ट बनती हैं, जिसके परिणामस्वरूप किसी फ्रॉड करने वाले के लिए डेटा चोरी करने की बहुत कम संभावना होती है। नंबर चार, बिवेयर ऑफ सस्पिशियस बिहेवियर, यानी कि एक सस्पिशियस बिहेवियर का मतलब होता है व्यवहार कि कोई एक्टिविटी हो रही है, उससे आपको सावधान रहना है। यानी कि हर किसी ऑर्गेनाइजेशन को अपने कस्टमर की ऑनलाइन एक्टिविटी पर नज़र बना करके रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर कोई चिंता का विषय होता है तो उसे तुरंत उस पर और ज़्यादा कड़ी नज़र बना करके रखना चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल आपका कोई बैंक अकाउंट है और आप कोई ऑनलाइन काम करते हैं और आप वहां से बहुत ज़्यादा पैसा इधर से उधर कर रहे हैं, तो यहाँ पे एक सस्पिशियस जो बिहेवियर है वो एक आप उसमें आ जाते हैं, यानी कि एक सस्पिशियस बिहेवियर में आपके ऊपर नज़र बना के कंपनी रखने लगती है कि इतना ज़्यादा लेन देन ये क्यों हो रहा है, आखिर ये पैसा कहाँ से आ रहा है, कहाँ जा रहा है, इस तरीके से। यानी कि ये बिहेवियर होता है कि आपके अकाउंट में जो भी एक हरकत हो रही है, जो भी एक्टिविटी हो रही है, वो कहीं सस्पिशियस तो नहीं है, क्योंकि किसी के माथे पर तो लिखा नहीं होता है कि आप बिल्कुल प्योर हैं। तो यहाँ पे कोई भी व्यक्ति के अकाउंट में जब एक अनवांटेड एक्टिविटी दिखाई देती है तो उस बिहेवियर पर जो है एक नज़र बना के रखती है हमारी ऑर्गेनाइजेशन, जहाँ से भी ये गड़बड़ हो रही है।
अगर कोई भी सस्पिशियस एक्टिविटी अगर आपको दिखाई देती है तो इस प्रकार की एक्टिविटी पर नज़र बनाए रखने से आप किसी भी बड़े स्कैमर तक पहुँच सकते हैं। हो सकता है कि वह स्कैमर उस व्यक्ति से जुड़ा हो। बिल्कुल ये बात बिल्कुल सही है और मैं इस बात से पूरी तरीके से सहमत हूँ, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो कि एक अनवांटेड एक्टिविटी करते रहते हैं। अरे अभी तो इसके अकाउंट में जो है एक रुपया भी नहीं था, ये एक बार में ही पाँच लाख रुपए कहाँ से आ गए, अगले दिन देखा तो दस लाख रुपए आ गए, ये रोज़ कहाँ से आ रहे हैं। तो अगर वो व्यक्ति इस तरीके की कोई भी एक्टिविटी करता है तो इसका मतलब ये होता है कि वह किसी भी एक स्कैमर से जुड़ा हुआ हो सकता है और उस व्यक्ति के द्वारा हम किसी भी स्कैमर तक पहुंच भी सकते हैं। उदाहरण के लिए यदि कोई एक अच्छा क्रेडिट स्कोर वाला व्यक्ति एक ऐसी एक्टिविटी शुरू कर देता है जिससे उसकी स्कोर पर तुरंत इम्पैक्ट पड़ता है, तो इस कंडीशन में उस एक्टिविटी की रिपोर्ट करना और उस कस्टमर को चेक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नंबर पाँच, एनालिसिस डिजिटल फुटप्रिंट। किसी भी सस्पिशियस एक्टिविटी को पकड़ना, उसकी पहचान करने का एक तरीका और भी है और वह है डिजिटल फुटप्रिंट ट्रायल के माध्यम से। यदि आपको कुछ सस्पिशियस एक्टिविटी लगती है तो आप उसका फुटप्रिंट, फुटप्रिंट का जो है ट्रायल भी ले सकते हैं। फुटप्रिंट का मतलब यह है, यहाँ पे पैरों के निशान से मतलब नहीं है, यहाँ पे आपके अंगूठे का निशान या कोई भी आपका प्रिंट हो सकता है, उसका निशान आप ले सकते हैं। कोई भी ऑर्गेनाइजेशन आपको वेरीफाई करने के लिए आपके ईमेल, ऑनलाइन, ऑनलाइन इंफॉर्मेशन और सोशल मीडिया अकाउंट पर नज़र डाल सकती है। यह दी गई जानकारी कस्टमर की वैलिड है या नहीं। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। यानी कि ऑर्गेनाइजेशन आपको पूरी तरीके से चेक कर सकती है, आपके सोशल मीडिया अकाउंट को, आपके ईमेल को, ऑनलाइन इंफॉर्मेशंस को, हर हर तरीके की जानकारी को चेक करेगी कि ये वैलिड है या नहीं है। बहुत सारे इसके अलावा एंटी फ्रॉड सॉफ्टवेयर इस समय मार्केट में अवेलेबल हैं जो आपकी अलग-अलग वेबसाइट को स्कैन करके पता लगा सकते हैं और आपकी डिजिटल फुटप्रिंट को एनालिसिस करने में हेल्प कर सकते हैं। लेकिन अगर हम बात करें आज के दौर की, आज के दिन की, तो आज किसी भी Synthetic Identity Fraud को पहचान पहचान करना बहुत ही ज़्यादा सुविधाजनक और आसान हो गया है। जी हाँ, बहुत ही ज़्यादा आसान हो गया है और यह काम हमारे onpassive के O-Verify टूल ने और भी ज़्यादा आसान कर दिया है। जी हाँ, अब बात करते हैं हमारा जो O-Verify है वो इस, इस Synthetic Identity Fraud को किस तरीके से प्रिवेंट करने में, रोकने में हमारी हेल्प कर सकता है। हर प्रकार के कस्टमर को सुरक्षित करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, विशेष रूप से तब जब वह इस डिजिटल दुनिया का हिस्सा हो। onpassive इस डिजिटाइजेशन को सभी डिमांड से पूरी तरीके से अवगत है।
यही कारण है जिसकी वजह से अपनी कंपनी onpassive ने latest KYC tool O verify launch किया है। O-Verify अपने कस्टमर की ऑनबोर्डिंग प्रोसेस को सुरक्षित और मजबूत बनाकर सिंथेटिक पहचान और फ्रॉड को रोकने का एक स्मार्ट तरीका है। इसमें अमेजिंग OCR टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है जो किसी भी डॉक्यूमेंट और वेरीफाई से डेटा को निकाल लेती है। जी हाँ, इसके अंदर व्यक्ति के फेशियल बायोमेट्रिक का इस्तेमाल किया गया है जिसकी मदद से किसी भी प्रकार के फोर्जरी और फ्रॉड को एनालिसिस किया जा सकता है। O-Verify किसी भी टाइप की ऑर्गेनाइजेशन के लिए एक बेस्ट टूल साबित होने जा रहा है, स्पेशली वेरिफिकेशन के ऑपरेशन करने के अंदर, यानी कि जहाँ जहाँ भी वेरिफिकेशन के लिए काम किए जाते हैं। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि हमारा जो O-Verify है बहुत ही जल्दी हम सब लोगों के बीच में आने वाला है और किस तरीके से यह Synthetic Identity Fraud को रोकने में हमारी एक बहुत बड़ी हेल्प करने वाला है। और पांच तरीके मैंने आपको बताए, जिन पांच तरीकों के माध्यम से हम किसी भी Synthetic Identity Fraud को हम आसानी से रोक सकते हैं। अगर आप इस बिज़नेस के लिए सीरियस हैं तो आप सीखने के लिए भी सीरियस हो जाइए, अदरवाइज़ आपकी मर्जी है, आप जो चाहें वो कर सकते हैं, जहां चाहें वहां जा सकते हैं। Thank you so much, have a nice day. We are so in it to win it. जीत हमेशा उसी की होगी जिसकी तैयारी अच्छी होगी। लास्ट में मैं आपको एक और इन्फॉर्मेशन दे देता हूं। अगर आप हेल्थ से संबंधित और अपने पैसे से संबंधित हर प्रकार की जानकारी रखने में रुचि रखते हैं, अगर आप जानना चाहते हैं कि आप महीने का कितना पैसा किस तरीके से कमा सकते हैं, किस तरीके से खर्च कर सकते हैं और अपनी हेल्थ को लेकर के अगर आप पूरी तरीके से सावधान हैं, अवेयर हैं, चिंता करते हैं, तो आप हमारा नया चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, Money Management and Health Management. मैंने इसकी जो लिंक है वो अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप उसे ज़रूर सब्सक्राइब करिए। Thank you so much.